वीके न्यूज राश्ट्र के नाम शोशल मीडिया पर जम कर वाइरल हो रहा है और बच्ची यहाँ पर पूरे परिवार के साथ रोने लगी छोटा उसका जो भाई है वो भी रोने लगा था मा के भी आसू निकलने लगे मैच के दोरान ये बच्ची पूरे जोश के साथ CSK का सपोर्ट करते दिखी मैच बॉल पर अपना सिगनेचर करकर इसको उस फैन को दे दिया धोनी का ये वीडियो शोशल मीडिया पर जम कर शेर किया जा रहा है और लोग धोनी की खुब तारीफ कर रहे हैं आपको दादे टीम इंडिया के पूर्व कप्तान महेंदर सिंग धोनी ने दिल्ली कैपिटल्स के खिलाफ आईपिल 2021 के पहले कौली फैर मुकाबले में अपने पुराने दिनों को याद दिलाते हुए खुद को दुनिया का सबसे बड़ा मैच विनर साबित किया चन्नी सूपर किंग्स को फैनल में जगहा बनाने के लिए आखरी ओवर में 13 रन चाहिए थी धोनी ने अपना दम दिखाया और दिल्ली कैपिटल्स के खिलाफ आखरी ओवर में बाजी पलट दी और हार के जबडे से जीच छीन ली महेंदर सिंग धोनी ने 6 गेंदों पर नाबाद 18 रन बनाए और एक छक्का और 3 चोके लगाए मैच मुश्किल हालात में था और 5 गेंदों पर 13 रन चाहिए था एक पल के लिए लगा कि 40 साल के धोनी इस मैच को फिनिश नहीं कर पाएंगे लेकिन धोनी ने अपना रुद रूप दिखाते हुए लगातार 3 चोके ठोग गिया जिसमें एक गेंद वाइड रही और इस तरह माही ने हार के जबडे से जिच छीन ली थी धोनी के विनिंग शॉट लगाते ही स्टेडियम में मौजूद उनकी पत्नी साक्षी धोनी की आँखे नम हो गई थी साक्षी के साथ उनकी बेटी जीवा भी स्टेडियम में मौजूद थी धोनी ये जैसे ही विनिंग शॉट लगाया वैसे ही साक्षी ने जीवा को कसकर अपने बाहों में भर लिया धोनी के पत्नी और बेटी का ये सेलिब्रेशन जम कर वाइरल हो रहा है अब आपकी क्या राय इस पूरी खबर को लेकर धोनी का जो यहाँ पर सामने आया चैरा जिस तरीके से बच्ची को गिफ्ट किया है इन सब को लेकर आपकी जो भी राय है हमें कमेंट सेक्षन में कमेंट करके जरूर बताईए और ऐसे तमाम बड़ी खबरों को देखने के लिए देखते रहें वीके न्यूज राश्ट के नाव ये है ड्रीम मीडिया नेटवर्क और आप देख रहे हैं देश का पहला 24x7 डिजिटल न्यूज चानल वीके न्यूज राश्ट के नाव